नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Samrat Choudhary ने पगड़ी क्या उतारी, Bihar में बवाल ही मच गया है। विपक्ष को बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया कि बड़े ही घमंड से गए थे और कुर्सी से हटाने की कसम खाई थी, अब क्या हुआ, पगड़ी ही उतारनी पड़ गई। दरअसल Samrat Choudhary ने जब Bihar में nitish kumar ने पलटी मारी, nitish kumar ने जब के साथ सरकार बना लिए और तेजस्वी यादव को डिप्टी सीएम बना दिया गया, तब Samrat Choudhary ने माथा में मुरेठा बांध लिया और ये कसम खा ली कि nitish kumar को कुर्सी से हटा देंगे, उन्हें मुख्यमंत्री पद से हटा देंगे और तभी जाकर के मुरेठा खोलेंगे। लेकिन ऐसा हो न सका। मुरेठा खोलने की बारी आती है तो Samrat Choudhary अयोध्या चले जाते हैं और वहां जाकर मुरेठा खोल देते हैं। अब जहां एक तरफ Samrat Choudhary ने अपनी पगड़ी उतार दी है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष को अब मुद्दा मिल गया है कि ज-, बड़े ही क-, घमंड के साथ जो कसम इन्होंने खाई थी वो कसम तो आखिरकार टूट गई। क्या हुआ, क्या कुर्सी से हटा पाए? आखिरकार विपक्ष किन किन मुद्दों पर सत्ता पक्ष को घेर रही है, क्या कुछ मुद्दा विपक्ष को मिला हुआ है और Bihar की राजनीति आखिरकार बवाल क्यों मचा रही है, आइए आपको बताते हैं। Bihar भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और उप मुख्यमंत्री Samrat Choudhary ने बुधवार को अयोध्या जाकर अपनी पगड़ी उतार दी। अब इसे लेकर राजद की ओर से जोरदार कटाक्ष किया है। राजद ने कहा है कि आजीवन प्राण जाए पर वचन न जाए के सिद्धांत पर चलने वाले, पिता को दिए वचन के लिए राजपाट छोड़कर वनवास स्वीकारने वाले राम जी के जन्म स्थान अयोध्या में जाकर Samrat Choudhary ने अपने समर्थकों की भीड़ लगाकर अपनी पगड़ी खोल दी। मतलब बड़े घमंड से खाई हुई अपनी कसम ही तोड़ दी। राजद के राष्ट्र प्रवक्ता प्रोफेसर सुबोध कुमार मेहता कहते हैं कि Samrat Choudhary ने अपने तथाकथित वचन, अपनी जुबान की तिलांजलि दे दी और वो भी मजमा लगाकर, भीड़ जुटाकर। राजपाट के लोभ में अपना वचन तोड़ना ही था तो वचन के पक्के मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की जन्मस्थली की परंपरा तोड़ने से अच्छा होता वो ज्ञान प्राप्ति के स्थल बोध गया चले जाते और अशोक के धम्म एवं भगवान बुद्ध के बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के सिद्धांत से प्रेरणा लेते। उन्होंने कहा कि विद-, अयोध्या जाकर अयोध्या की परंपरा और श्री राम के जन्म स्थान को अपने अवसरवाद की राजनीति से दूषित करने क्यों चले गए। बोध गया जाइए तो कुछ ज्ञान की भी प्राप्ति हो जाएगी और अहंकार और घमंड भी कम हो जाएगा। उल्लेखनीय है कि Samrat Choudhary ने बुधवार को अयोध्या में 21 महीने के बाद अपनी पगड़ी उतारी। करीब 21 महीने पहले प्रदेश में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष रहते हुए Samrat Choudhary ने सकल-, संकल्प लिया था कि वे nitish kumar को मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटाने के बाद ही अपने सिर से पगड़ी हटाएंगे। सितंबर 2022 में अपनी मां के निधन के बाद Samrat Choudhary ने सिर पर पगड़ी बांधी थी। तो देखिए, करीब 21 महीने के बाद Samrat Choudhary अपना पगड़ी उतारते हैं और अपने बाल भी मुंडवा लेते हैं, और वो भी अयोध्या जाकर सरयू नदी में डुबकी लगाने के बाद। अब इस पर विपक्ष की तरफ से हमला बोला जा रहा है, राजद की तरफ से कहा जा रहा है कि अगर उन्हें पगड़ी ही उतारनी थी तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के जन्मस्थली पर जाकर क्यों, आप बोधगया जाते और वहां थोड़ी बुद्धि ग्रहण करके आते और वहां जाकर आप पगड़ी उतारते। अब इस पर बीजेपी की तरफ से या एनडीए की तरफ से क्या प्रतिक्रिया आएगी उसके साथ हम हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दे इजाजत, धन्यवाद।